राजस्व संग्रहण के बिना हमारा सामाजिक एवं आर्थिक विकास संभव नहीं है। राज्यपाल रमेश बैस ने कहा है कि आज nagpur में भारतीय राजस्व प्रणाली में प्रत्यक्ष करों का सबसे बड़ा योगदान है। राज्यपाल रमेश बैस ने राष्ट्रीय प्रत्यक्ष कर अकादमी एनएडीटी nagpur में भारतीय राजस्व सेवा के 77वें बैच के 90 अधिकारियों और रॉयल भूटान सेवा के 2 अधिकारियों के सेवा पूर्व प्रशिक्षण का उद्घाटन किया। इस अवसर पर केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड सीबीडीटी नई दिल्ली के प्रशासनिक सदस्य राजीव अग्रवाल, राष्ट्रीय प्रत्यक्ष कर अकादमी के प्रधान महानिदेशक जयंत दीदी उपस्थित थे। राज्यपाल ने बताया कि पिछले वित्तीय वर्ष 2022-23 में प्रत्यक्ष कर संग्रह 16 लाख करोड़ से ऊपर था और केंद्र सरकार के राजस्व में प्रत्यक्ष करों का योगदान 52.3% था। राज्यपाल ने विचार व्यक्त किया कि भारतीय राजस्व सेवा आईआरएस की यह टुकड़ी भारतीय स्वतंत्रता के अमृत महोत्सव के दौरान अपनी सेवाएं प्रदान कर रही है और भारतीय स्वतंत्रता के शताब्दी वर्ष तक भारत को विकसित करने में इन अधिकारियों की भूमिका महत्वपूर्ण है। कृत्रिम प्रौद्योगिकी के उपयोग से कर निर्धारण की सटीकता बढ़ सकती है। कर याचिकाओं में अक्सर याचिकाकर्ताओं का पैसा शामिल होता है। इसके लिए कर विभाग को कर संबंधी याचिकाओं को कम करने के लिए पहल करने की जरूरत है। 2018 में भारतीय नागरिकता छोड़ने वालों की संख्या 1,34,000 से ऊपर थी और 2022 में यही संख्या 2,25,000 से ऊपर पहुंच गई। जब भारी संपत्ति वाले नागरिक अपनी नागरिकता छोड़ देते हैं तो इसका असर भारतीय अर्थव्यवस्था पर पड़ता है। कर विभाग को इस पर विचार करने की जरूरत है। अर्थव्यवस्था दो क्षेत्रों अर्थात व्यापार और कॉर्पोरेट से चलती है। इसके लिए कर प्रणाली को सरल बनाने और व्यापार वृद्धि के लिए प्रौद्योगिकी की मदद से कर अनुपालन बढ़ाने की आवश्यकता है। इस अवसर पर राज्यपाल ने बताया कि व्यवसाय अनुकूल वातावरण में आर्थिक विकास के साथ साथ स्वैच्छिक कर अनुपालन को भी बढ़ावा मिलता है। राज्यपाल ने यह भी स्पष्ट किया कि भारतीय राजस्व सेवा के अधिकारी फेसलेस फाइलिंग, त्वरित रिफंड के साथ साथ कर दायित्व के विस्तार में पारदर्शिता और जवाबदेही सुनिश्चित करने के लिए प्रतिबद्ध है। इस संबोधन से पहले राज्यपाल रमेश बैस ने एनएडीटी परिसर में पौधारोपण किया। इस अवसर पर राष्ट्रीय प्रत्यक्ष कर अकादमी की स्थापना से लेकर अब तक के इतिहास की समीक्षा करती एक फिल्म दिखाई गई। भारतीय राजस्व सेवा के अधिकारी फेसलेस असेसमेंट जैसी उन्नत तकनीकों का उपयोग करके प्रशासन को कुशल और प्रभावी बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के सदस्य रवि अग्रवाल ने कहा कि आईआरएस सेवा अधिकारियों को न केवल कर प्रशासन में बल्कि बैंकिंग प्रणाली जैसे भारतीय सार्वजनिक प्रशासन के विभिन्न क्षेत्रों में भी काम करने का अवसर मिलता है। एनएडीटी के प्रधान महानिदेशक जयंत दीदी ने दर्शकों के सामने राष्ट्रीय प्रत्यक्ष कर अकादमी के प्रदर्शन की समीक्षा की। उन्होंने बताया कि एनएडीटी न केवल आईआरएस अधिकारियों बल्कि भारतीय वन सेवा, भारतीय दूरसंचार सेवा जैसी सेवाओं के अधिकारियों को भी प्रशिक्षण प्रदान कर रहा है। इस अवसर पर अपर महानिदेशक मुनीश कुमार ने 77वें बैच के आईआरएस अधिकारी और उनके परिवार उपस्थित थे। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ अभिषेक पानसी, BCN news, nagpur.